Factors Affecting Demand या Determinants of Demand यानी मांग के निर्धारक तत्व या मांग को प्रभावित करने वाले तत्व। मांग को प्रभावित करने वाले तत्व या मांग को निर्धारित करने वाले तत्व अनेकों हैं जो ये बताते हैं कि मांग का घटना और बढ़ना किन तत्वों के ऊपर निर्भर करता है। इसमें नंबर वन आता है इनकम। उपभोक्ता की आय के बढ़ने और घटने पर मांग का बढ़ना और घटना भी संभव है। यदि उपभोक्ता की आय बढ़ जाती है तो उसके लिए वस्तुओं की मांग बढ़ जाती है और यदि उपभोक्ता की आय घट जाती है, कम हो जाती है, तो वस्तुओं के लिए उसकी मांग भी कम हो जाती है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ यानी धन का वितरण। यदि समाज के अंदर धन का वितरण अनइक्वल है, असामान्य वितरण है, असमानता है वितरण के अंदर, तो वस्तुओं की मांग यानी कि विलासिता वस्तुओं की मांग ज्यादा होगी, क्योंकि देश का धन ज्यादातर अमीर व्यक्तियों के हाथों में होगा, ज्यादा पोर्शन हमारी नेशनल इनकम का, तो वो उनकी आवश्यक आवश्यकताएँ तो और आरामदायक आवश्यकताएँ पहले ही पूर्ण हो चुकी होती हैं क्योंकि वो अमीर हैं, इसलिए तो अब वो विलासिता की वस्तुओं की लग्जरी गुड्स की डिमांड करते हैं। और यदि देश के अंदर इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ है तो उस समय में नेसेसरी कमोडिटीज की और कंफर्टेबल गुड्स की डिमांड बढ़ती है, क्योंकि अब गरीबों के हाथ में थोड़ा सा पैसा आया है तो वो पहले अपनी आवश्यक आवश्यकताओं को पूरा करना चाहते हैं और उसके बाद में फिर वो अपनी आरामदायक आवश्यकताओं को पूर्ण करते हैं। कंज्यूमर्स प्रेफरेंस यानी उपभोक्ता की पसंद। यानी उपभोक्ता की पसंद का मतलब है कि उपभोक्ता की अगर रुचि में, आदत में, फैशन में, रीति रिवाजों में किसी में अगर परिवर्तन हो जाता है तो उपभोक्ता की पसंद में भी परिवर्तन हो जाता है और उसी के हिसाब से मांग कम या ज्यादा हो जाती है। जैसे कि मान लीजिए कोई ड्रेस है जो फैशन में है, चलन में आ जाती है, तो उपभोक्ता बढ़ी हुई कीमत पर भी उस वस्तु को खरीदने की इच्छा रखता है, तो ऐसे समय पर फिर मांग वस्तु की बढ़ जाती है। और अगर वो फैशन से आउट हो गई है तो उस वस्तु की मांग जो है वो कम हो जाती है। जलवायु और मौसम भी वस्तु की कीमत को, वस्तु की मांग को प्रभावित करते हैं। जैसे कि अभी सर्दियों के दिन चल रहे हैं, विंटर है, तो इस समय में हम गर्म पेय पदार्थों की और गर्म कपड़ों की डिमांड करते हैं, तो इसका मतलब यहाँ पर गर्म पेय पदार्थ और गर्म कपड़ों की मांग बढ़ जाती है। और इसी को अगर हम गर्मियों में देखें तो गर्मियों के अंदर इनकी डिमांड कम हो जाती है, लेकिन गर्मियों में ठंडे पेय पदार्थों की मांग बढ़ जाती है। तो मौसम और जलवायु भी इस बात पर प्रभाव डालती है कि किस समय वस्तु की मांग ज्यादा और कम हो सकती है। पॉपुलेशन यानी जनसंख्या, जनसंख्या के बढ़ने और कम होने पर भी वस्तु की मांग के ऊपर इफ़ेक्ट आता है, यानी कि जनसंख्या अगर ज़्यादा होगी तो मांग ज़्यादा होगी, क्योंकि जितने लोग होंगे उतनी ही खाने के लिए वस्तुएँ चाहिए और उनकी वो डिमांड की जाएगी। अगर पॉपुलेशन कम होगी तो वस्तुओं की डिमांड भी कम हो जाएगी। प्राइस ऑफ़ कमोडिटी यानी वस्तु की कीमत। किसी वस्तु की कीमत के ऊपर भी उसकी मांग निर्भर करती है, यानी कि वस्तु की कीमत अगर ज़्यादा है तो मांग कम होगी और वस्तु की कीमत अगर कम है तो वस्तु की मांग में वृद्धि हो जाएगी। Expectation of changes in the future prices यानी कि भविष्य में वस्तु की कीमतों में वृद्धि या भविष्य में वस्तु की कीमतों में परिवर्तन होने की आशा पर भी मांग के ऊपर प्रभाव पड़ता है। यानी कि भविष्य में अगर वस्तु की कीमत बढ़ने वाली है तो उसकी मांग बढ़ जाएगी और भविष्य में अगर वस्तु की कीमत कम होने वाली है तो उसकी मांग घट जाएगी। Next change in the quantity of money यानी मुद्रा की मात्रा में परिवर्तन। यदि देश में मुद्रा की मात्रा में वृद्धि हो जाती है, यानी कि इन्फ्लेशन हो जाता है, इन्फ्लेशन होने पर यद्यपि वस्तुओं की कीमतें भी बढ़ जाती हैं, लेकिन फिर भी लोगों के हाथ में, उपभोक्ताओं के हाथ में मनी ज़्यादा होती है, जिसके कारण उनकी परचेजिंग पावर बढ़ जाती है, यानी कि वस्तुओं की मांग ज़्यादा होने लगती है। इसके विपरीत अगर मुद्रा संकुचन या डिफ्लेशन होता है तो उसके अंदर लोगों के हाथ में मुद्रा कम रह जाती है, जिसके कारण वस्तुओं की मांग भी कम की जाती है। And next, change in the prices of related goods. यदि संबंधित वस्तुओं की कीमतों में कुछ परिवर्तन होता है तो उसके साथ साथ दूसरी वस्तु की मांग पर भी अंतर आता है। संबंधित वस्तुएँ या रिलेटेड गुड्स दो प्रकार की होती हैं, एक सब्स्टिट्यूशन गुड्स और दूसरी complementary goods. Substitute goods goods क्या बताती हैं? स्थानापन्न वस्तुएँ। इसमें हम एक वस्तु के स्थान पर किसी दूसरी वस्तु का प्रयोग करने लगते हैं, जैसे कि चाय और कॉफी है। अगर चाय की कीमत बढ़ जाती है तो उसके स्थान पर हम कॉफी की डिमांड ज्यादा करने लगते हैं, यानी कि कॉफी की मांग बढ़ जाती है। और अगर इसके विपरीत परिस्थितियाँ हैं, यानी कि अगर कॉफी की कीमत बढ़ जाती है तो उसके स्थान पर हम चाय की मांग करना शुरू कर देते हैं। दूसरा इसका है कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स। तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स क्या होती हैं? जो एक साथ दो वस्तुओं की डिमांड की जाती है, जैसे कि कार और पेट्रोल है, या ब्रेड एंड बटर है, या पेन और इंक है, ये पूरक वस्तुएँ कहलाती हैं। इसमें अगर मान लीजिए एक वस्तु की कीमत में वृद्धि होती है, मान लीजिए पेन की कीमत में वृद्धि हो जाती है, तो पेन की मांग कम हो जाएगी नियम के अनुसार, क्योंकि पेन की कीमत में वृद्धि हो गई है। लेकिन उसकी जो उसका जो साथी है, यानी जो उसकी इंक है, उसकी डिमांड भी मार्केट के अंदर कम हो जाएगी, क्योंकि बिना पेन के उसका कोई भी यूज नहीं है। तो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स में एक वस्तु की कीमत में वृद्धि होने पर दूसरी वस्तु की मांग में कमी या वृद्धि पहली वाली वस्तु के ऊपर निर्भर करती है।
And last, changes in the state of trade, यानी कि व्यापारिक प्रतिबंध। यदि देश में व्यापार में प्रतिबंध लगाए हुए हैं तो वस्तुओं की मांग कम हो जाती है, और यदि स्वतंत्र व्यापार है तो वहाँ पर वस्तुओं की मांग बढ़ी हुई रहती है। इसी प्रकार यदि व्यावसायिक तेजी है तो तेजी के काल में वस्तुओं के लिए मांग बढ़ती है, और यदि व्यावसायिक मंदी काल है तो वस्तुओं के लिए मांग कम हो जाती है। तो इस प्रकार से ये कुछ तत्व हैं, कुछ निर्धारक तत्व हैं जो कि मांग को प्रभावित करने का कार्य करते हैं।